हेलो नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका MIND EXAM के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आपको सभी को इंतजार होगा कि आखिर आरपीएफ आरपीएसएफ का दोस्तों ऑफिशियल नोटिफिकेशन कांस्टेबल साथ ही दोस्तों सब इंस्पेक्टर के लिए कब तक जारी होगा, क्योंकि दोस्तों आपको शॉर्ट नोटिस मिल चुका है 2250 पदों का। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए कंफर्म अपडेट लेके आ चुके हैं, ऑथेंटिक जानकारी लेके आ चुके हैं कि आखिर दोस्तों क्या 2250 पदों पर ही वैकेंसी आएगी या दोस्तों पदों में आपकी बढ़ोतरी हो सकती है। इसी के साथ दोस्तों ऑनलाइन आपके फॉर्म की डेट क्या रहने वाली है, कुछ अभ्यर्थी है वो ओवर एज भी हो चुके हैं, क्योंकि दोस्तों ये भर्ती पांच सालों के बाद आ रही है, तो क्या आपको एज में रिलैक्सेशन मिलेगा या नहीं मिलेगा, और दोस्तों एज काउंटिंग आपकी कब से होने वाली है। दोस्तों लेटेस्ट जानकारी हम आपके लिए लेके आ चुके हैं, वीडियो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलेगा ताकि आगे की हर अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। वही दोस्तों आप क्या चाहते हैं, कितने साल का एज रिलैक्सेशन मिलना चाहिए, कमेंट करके आप साथियों जरूर बताएगा। चलिए दोस्तों कंप्लीट जानकारी देख लेते हैं। दोस्तों कंप्लीट जानकारी से मैं आप, पहले आपको है दोस्तों जो आरपीएफ के द्वारा एक नोटिस वायरल हुआ दोस्तों उसके बारे में जानकारी देखते हैं, जिसमें दोस्तों कंप्लीट इंफॉर्मेशन दे दी गई है। दोस्तों ये नोटिस वायरल हुआ आपका है दो एक दो हजार चौबीस को, यानी दोस्तों हमारे को ये नोटिस मिला जब दोस्तों ये मीटिंग हुई और दोस्तों मीटिंग में जो फैसले लिए गए हैं उस समय दोस्तों ये नोटिस मिला, जिसमें कई सारी डिटेल है वो आपकी बताई गई कि आपकी कैटेगरी वाइज वैकेंसी कितनी होगी, प्लस दोस्तों आपकी सब इंस्पेक्टर और कांस्टेबल में वैकेंसी कितनी होगी, एज क्या रहेगी, सारी जानकारी इसमें दी गई। अगर दोस्तों मैं बात करता हूं रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा दोस्तों मीटिंग की गई, पहली बात बता दूं कि दोस्तों जो भी ये भर्ती कंडक्ट करवाएगा वो करवाएगा आरआरबी है। दोस्तों जो रेलवे ग्रुप डी एनटीपीसी वगैरह की भर्ती कंडक्ट करवाती है वही दोस्तों आपको ये भर्ती कंडक्ट करवाएगा। ये दोस्तों जो एग्जाम कंडक्ट करवाने वाली एजेंसी होगी 99% यही चांस है कि टीसीएस आपकी होने वाली है। अब दोस्तों इसमें जो आपका है सब्जेक्ट है procedure of the recruitment of the sub inspector executive दोस्तों कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव आरपीएफ आरपीएसएफ दोस्तों होने वाला है। और इसके बाद दोस्तों इसमें एक लाइन आपकी दिखाई बोली गई है, जो पहली लाइन है number of vacancy to be filled shall to be decided by the ministry of railway from the time to time. यानी दोस्तों जो आपको 2250 वैकेंसी दिख रही है वो वैकेंसीज में दोस्तों 100 और 10% आपको चेंजेस देखने को मिलने वाला है। जी साथियों 2250 वैकेंसी इसलिए नहीं आएगी, अगर मैं इससे पहले की न्यूज आपको बताऊं, क्योंकि दोस्तों जो अभी रेल मंत्री है, इससे पहले दोस्तों रेल मंत्री आपको पता होगा कि पीयूष गोयल थे और कई बार उनकी स्टेटमेंट सामने आई कि आखिर रेलवे में कितनी आपकी रेलवे जो प्रोटेक्शन फोर्स है उसमें कितनी वैकेंसी खाली है। तो आपने दोस्तों स्टेटमेंट है कई सारी वीडियोज और दोस्तों उनके आपके न्यूज़पेपर में स्टेटमेंट देखी होगी कि 9000 के आसपास वैकेंसीज है वो दोस्तों रेलवे आरपीएफ जारी करेगा, जिसमें लगभग 30 से 40 फीसद या 50 फीसद तक दोस्तों जो भागीदारी रहेगी वो महिलाओं की रहने वाली है। ये न्यूज आपने आज से दो से तीन साल पहले देखी होगी। परंतु दोस्तों अब अगर इस नोटिस की मैं बात करता हूं तो इसमें जो वैकेंसीज है वो 2250 है, तो ये पॉसिबल नहीं होगा। इसके बाद दोस्तों मैं बात करूंगा आपकी इसमें जो वैकेंसीज है वो लगभग है वो दस हजार के आसपास या दोस्तों नौ हजार के आसपास आपकी है कांस्टेबल, प्लस हजार के आसपास या दोस्तों 500 के आसपास सब इंस्पेक्टर की आपको देखने को मिलने वाली है। नोटिफिकेशन कब जारी होगा उसके बारे में भी दोस्तों बात करने वाले हैं। आपको रिक्रूटमेंट प्रोसेस दोस्तों पता होगा, पहले आपका एग्जाम होगा 120 नंबर का, उसके बाद आपका फिजिकल होगा, कंपटीशन तगड़ा होगा। अगर 10,000 वैकेंसी भी आई तो भी वैकेंसी आपका तगड़ा होने वाला है कंपटीशन। अगर 2050 आपके पास 2250 आई तो दोस्तों आप भूल जाइए कि नौकरी मिलेगी, क्योंकि आपने 2000 जो अठारह में वैकेंसी है उसमें जितनी आपकी तो 120 थी उसमें 120 में से 120 आपकी कट ऑफ है कई रीजन की आपको देखने को मिली। इसके बाद दोस्तों मैं बात कर लेता हूं आपकी पूरा प्रोसीजर ये रहने वाला है। लास्ट में आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन साथ ही आपका यहाँ है वो डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। <clears throat> ये सारी जानकारी है वो रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड के द्वारा दी गई है, जो जो चीजें डिसाइड की गई है। जो वैकेंसी साथियों होगी ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ आपके रीजन में देखने को मिलेगी। इसमें अलग अलग एक ही रीजन में आप साथियों फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं बात करूं जैसे कि साउथ रीजन में आपकी 500 वैकेंसी है, नॉर्थ में आपकी 1000 वैकेंसी है, तो इसमें से आपको एक ही रीजन में आप फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। साथ में दोस्तों मैं बात कर लेता हूं, अगर मैं बात करूं तो यहाँ आपकी अगर टेंथ पास है तो आप कांस्टेबल के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और अगर मैं बात करूं तो आप सब इंस्पेक्टर के लिए है तो 21 से लेकर है वो, अगर आपकी एज है, सॉरी आपकी जो 20 साल से लेकर एज है वो 25 साल तक है तो दोस्तों आप एसआई के लिए अप्लाई कर सकते हैं। कांस्टेबल के लिए 18 से 25 साल रहेगी। इसमें तीन साल आपको एससी ओबीसी को और दोस्तों पांच साल एससी एसटी को रिलैक्सेशन मिलेगा। अब बड़ा सवाल तो ये बढ़ता है बनता है कि आखिर है ये भर्ती जो आ रही है वो पांच साल के बाद आ रही है, तो कितना एज में रिलैक्सेशन मिलेगा। अभी के अकॉर्डिंग दोस्तों रिलैक्सेशन की है वो उम्मीद न के बराबर है। पर दोस्तों जिस प्रकार आपने देखा यूपी पुलिस में भी पांच साल के बाद वैकेंसी आई और सामने इलेक्शन है, तो सरकार को जैसे ये पता चला कि दोस्तों अभ्यर्थी है वो हमें इलेक्शन में नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो निश्चित तौर पर तीन साल का रिलैक्सेशन उनको दे दिया गया। तो यहां भी दोस्तों उम्मीद है कि तीन साल का रिलैक्सेशन आपको सरकार दे सकती है। यानी दोस्तों जो एज 25 है वो 28 हो सकती है जनरल वालों के लिए, और एससी एसटी वालों के लिए 32 साल, और वही दोस्त 33 साल, और दोस्तों जनरल जो आपके ओबीसी के होंगे उनकी इकतीस साल तक आपकी हो सकती है। इसके बाद दोस्तों हम बात करेंगे आपके फॉर्म भरने की डेट को लेकर, क्योंकि दोस्तों ये बड़ा सस्पेंस बना हुआ है। दोस्तों अभी से जो इन्फॉर्मेशन मिल रही है वो दोस्तों फरवरी 2024 के फर्स्ट वीक में दोस्तों, फर्स्ट वीक में आपकी जो फॉर्म है वो दोस्तों शुरू होने वाले हैं, जिसका नोटिफिकेशन दोस्तों, इसका नोटिफिकेशन है वो दोस्तों 25 से 30 जनवरी के बीच यानी दोस्तों स्वतंत्रता दिवस के बाद है वो जारी किया जा सकता है। और दोस्तों जो फॉर्म भरे जाएंगे वो फर्स्ट वीक ऑफ फरवरी 2024 में आपके भरे जाएंगे। एज की आयु की दोस्तों जो गणना होगी वो फर्स्ट आपकी है जनवरी दो हज़ार दोस्तों चौबीस से की जाएगी। और अगर दोस्तों रिलैक्सेशन मिला तो दोस्तों यही आपकी है 1 जुलाई 2024 से की जाएगी। रिलैक्सेशन नहीं मिला तो यहां से की जाएगी, रिलैक्सेशन मिला तो दोस्तों आपकी 1 जुलाई 2024 से आयु की गणना है वो आपको की जाएगी। जल्द से जल्द नोटिफिकेशन मिलेगा और दोस्तों वैकेंसी में भी काफी बदलाव देखने को आपको मिलने वाला है, तो बी प्रिपेयर, क्योंकि वैकेंसी होगी फिर भी कंपटीशन तकड़ा होने वाला है, तो लग जाए बेहतरीन से बेहतरीन तैयारी में। इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपसे जुड़ने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।